हेलो एवरीवन, तो बहुत दिनों के बाद मैं आपके लिए कोई पढ़ाई से रिलेटेड वीडियो बनाने जा रहा हूँ और ये जो वीडियो होगा ये पूरी तरह से जो हमारा नया नोटिफिकेशन आया है आरआरबी असिस्टेंट लोको पायलट का, उसी पे केंद्रित होगा। छः साल बाद ये वैकेंसी आई है और बहुत कम वैकेंसी है। हालांकि इसके बारे में कभी और बात करेंगे। अभी बात करते हैं कि इस एग्ज़ाम के तैयारी के लिए प्रॉपर स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, क्या सोर्सेस होने चाहिए, उसी के बारे में मैं आपसे अगले कुछ मिनटों में बात करने वाला हूँ। तो इस एग्ज़ाम की तैयारी के लिए मैं यहाँ पे कुछ दो तीन चीज़ों के बारे में बात करूँगा जो कि बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। पहला है कि आपको कौन से वो टीचर्स हैं सब्जेक्ट वाइज जिस जिनको आपको फॉलो करना चाहिए। दूसरी बात करूँगा कि कौन से अच्छे बुक्स हैं जो कि railway स्पेसिफिक हैं और बहुत ही अच्छे तरीके से अरेंज करके दिए हुए हैं, उसके बारे में बात करूँगा। और तीसरी है कि लास्ट में जब आपका तैयारी अच्छी से हो जाएगा तो उसके बाद आपको कौन से मॉक टेस्ट लगाने चाहिए उसके बारे में बात करूँगा। आपको मालूम है कि अभी जस्ट कुछ ही महीनों पहले मैंने आरआरबी स्टेशन मास्टर के पोस्ट से रिज़ाइन किया है। तो और इसके अलावा 2018 में जो alp और टेक्नीशियन का एग्ज़ाम हुआ था वो भी मैंने दिया था। सी बी टी वन मेरा बहुत आसानी से हो गया था और सी बी टी टू देने के समय मेरा एक एस एस सी एग्ज़ाम के साथ उसका उसका जो डेट था वो कोलाइड कर गया था, तो मैं नहीं दे पाया था। तो मुझे railway एग्ज़ाम का जो क्वेश्चन है उसके पैटर्न के बारे में कुछ आइडिया है, तो इसलिए मैं आपको शेयर कर रहा हूँ। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ कि कौन से आपको सब्जेक्ट वाइज जो टीचर्स हैं railway के लिए वो बेस्ट हैं। यहाँ पे मैं कोर्स के बारे में बात नहीं करूँगा, मैं यूट्यूब के बारे में बात करने जा रहा हूँ। तो आ, आपको मालूम है कि पैटर्न सेम ही है जो 2018 में था, यानी इसमें आपको मैथ्स पूछा जाएगा, रीजनिंग पूछा जाएगा, जीएस पूछा जाएगा और अलग से साइंस भी है। तो मैथ्स के लिए खासकर railway के फील्ड में मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो साहिल सर वीडियो लेकर आएंगे, आपको मैथ्स के लिए साहिल सर को ही फॉलो करना चाहिए, क्योंकि railway के फील्ड में मैथ्स के लिए उनसे अच्छा टीचर यूट्यूब पे हमें तो आज तक नहीं दिखा। एसएससी वगैरह कराता तो डेफिनेटली मैं आपको दूसरे टीचर को फॉलो करने के लिए बोलता, लेकिन railway के लिए मैं आपको साहिल सर को ही फॉलो करने के लिए बोलूँगा। इसके अलावा रीजनिंग की बात आती है तो रीजनिंग के लिए पहले एक दीपक सर पढ़ाते थे, तो दीपक सर को मैं बोलूँगा कि आप दीपक सर को फॉलो कीजिए वाईफाई स्टडी पे। अब तो शायद दूसरे चैनल पे आप केवल उनका नाम से सर्च कीजिएगा। तो मैथ और रीजनिंग के लिए ये प्रीमियम टीचर हैं railway के फील्ड में। तो ये मैथ्स और रीजनिंग की बात हो गई। अब बात करते हैं जीएस की। तो जीएस के फील्ड में मैं आपको कोई railway स्पेसिफिक टीचर नहीं बताने वाला हूँ। मैं एक ऐसे टीचर बताने जा रहा हूँ जो कि प्रॉपर मतलब वन डे एग्ज़ाम जितने भी होते हैं उसके लिए अच्छे से जीएस पढ़ाए हुए हैं। तो मैं यहाँ पे एक चैनल का नाम बताने जा रहा हूँ जिसका नाम है एसएससी परमार। आप एसएससी परमार पे जाइएगा, वहाँ पे आपको सारे सब्जेक्ट का आ, बहुत अच्छा अच्छा वीडियो मिलेगा, मैराथन भी मिलेगा और कंप्लीट वीडियो आपको मिलेगा सारे सब्जेक्ट का। तो आप वहाँ से एसएससी परमार से आप जीएस सेक्शन को कवर कर सकते हैं। इसके अलावा जो जनरल साइंस है, जनरल साइंस में केवल एक ही टीचर हैं जो कि railway स्पेसिफिक पढ़ाते हैं। तो जो पहले वाईफाई स्टडी पे नीरज सर पढ़ाते थे, अब अपना खुद का चैनल बनाए हैं। आप सर्च कीजिएगा साइंस बाय नीरज सर तो आपको मिल जाएगा यूट्यूब पे। तो railway के लिए, ये साइंस के लिए आप नीरज सर को फॉलो कर सकते हैं। तो ये तो रहा यूट्यूब के बाद। अब बात करते हैं कि कौन सी बेस्ट बुक्स हैं जो आपके पास होने चाहिए। तो मैं जब तैयारी करता था तो ये बुक शायद उस समय अवेलेबल नहीं था, लेकिन अभी आ, के जो टाइम है उसमें जो सबसे बेस्ट बुक जो हमें लगता है वो है पिनाकल का जो ब्लू कलर का बुक आता है, पिनाकल पब्लिकेशन का। उनका जो कंपाइलेशन होता है वो बहुत अच्छा होता है और उनका जो सॉल्यूशन होता है वो भी बहुत अच्छा होता है। तो उनका एसएससी का भी पर्टिकुलर बुक्स आता है और railway का भी आता है। तो railway के लिए जो बुक आता है वो मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ कि उनका जो छः हज़ार प्लस एम सी क्यूज़ का जो मैथ्स का आता है, इसी तरह से उनका रीजनिंग का भी आता है और जीएस का भी आता है, मतलब तीनों का एक सीरीज आता है। तो ये तीनों बुक आपके पास होने चाहिए। आपको जीएस वाला में साइंस भी मिल जाएगा। तो अभी तक जितने भी railway के एग्जाम हुए हैं टीसीएस के द्वारा पर्टिकुलरली, तो आपका सारा क्वेश्चन उसमें से मिल जाएगा। और सबसे अच्छी बात है कि उनका कंपाइलेशन बहुत अच्छा होता है, मतलब जो स्टूडेंट का नीड होता है उसके अकॉर्डिंग होता है और उनका सॉल्यूशन भी बहुत अच्छा होता है। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि जो पिनाकल पब्लिकेशन की बुक है वो सबसे अच्छी है। आपके सहूलियत के लिए मैं यहाँ पे फ़ोटो भी लगा दे रहा हूँ, आप देख सकते हैं। आप कोई नज़दीकी जो बुक है वहाँ से ले सकते हैं बुक स्टोर से, या फिर ऑनलाइन भी आप ऑर्डर कर सकते हैं अगर आप आ, कोई ऐसे इलाके में रहते हैं जहाँ पे कोई अच्छी बुक शॉप नहीं है तो। तो ये बात हो गई आ, को जो यूट्यूब टीचर्स और बुक्स की। इसके अलावा मैं आपको एक चीज़ और सजेस्ट करूँगा कि जब आप यूट्यूब से आ, पूरा जब आपका कोर्स कंप्लीट हो जाएगा, यानी सारे चैप्टर्स आप सारे सब्जेक्ट कर लेंगे और आप जाहिर सी बात है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी आप पैरेलली सॉल्व करते रहेंगे, तो इसके बाद मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आपके पास एक मॉक टेस्ट होना चाहिए और मॉक टेस्ट यहाँ पे होना चाहिए ऑनलाइन। तो टेस्ट बुक का आप नाम सुने होंगे, टेस्ट बुक बहुत ही पॉपुलर है। आपको इनफैक्ट मैं बता दूँ कि जब से मैंने तैयारी की थी तब से मैंने टेक्स्ट बुक का सब्सक्रिप्शन ले रखा था और जब तक मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ तब तक मैं वो अपने साथ रखा था। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि अगर आपके पास टेक्स्ट बुक का सब्सक्रिप्शन है तो अच्छी बात है, नहीं तो आप टेक्स्ट जो टेक्स्ट बुक है उसका ले सकते हैं, आपको लेना ही चाहिए इनफैक्ट। तो आप वहाँ से ऑनलाइन टेस्ट लगाइएगा, आपका जब कोर्स कंप्लीट हो जाएगा तो वहाँ से आप अपने आप को आंक पाएंगे कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है। और बहुत सारे जो लाखों लाख जो स्टूडेंट्स हैं वहाँ पे जब टेस्ट देंगे तो उसमें से आपका रैंक पता चलेगा, तो उसके अकॉर्डिंग आप अपने तैयारी को मॉडिफाई कर सकते हैं, इम्प्रूव कर सकते हैं। तो ये बात रहा कि इस तरह से आपको अपनी तैयारी को आ, स्टार्ट करना चाहिए और इस तरह से अपने आप को इम्प्रूव करते जाना है। और इसके बाद भी मैं इससे रिलेटेड आपके लिए यूज़फुल वीडियो लाते रहूँगा। इसके लिए आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है। मतलब अभी से लेकर जब तक आपका फाइनल सिलेक्शन नहीं हो पाता है तो आपको जितने भी स्टेज होंगे सबके लिए मैं आपको गाइड करता रहूँगा, क्योंकि मैंने railway का इनफैक्ट सबका एग्ज़ाम दिया है, ग्रुप डी का भी एग्ज़ाम दिया है, टेक्नीशियन का दिया है, और जो इधर एनटीपीसी का आया था उसमें लेवल वन से लेकर लेवल सिक्स का लेवल सिक्स तक का दिया है, तो मेरा लेवल सिक्स में हो गया था। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और जब तक आपका सिलेक्शन नहीं होता तब तक मैं आपके लिए यूजफुल वीडियो लाता रहूँगा। इसके अलावा भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या फिर आप मेरे इंस्टा आईडी पर भी मैसेज करके पूछ सकते हैं। मेरा इंस्टा आईडी मैं यहाँ पे लगा दे रहा हूँ स्क्रीन पे। मेरा जो इंस्टा आईडी है वो है इंस्पेक्टर अंडरस्कोर दो अंडरस्कोर लगाना है, इसके बाद चंदन, तो इंस्पेक्टर दो अंडरस्कोर चंदन है इंस्टा आईडी। आप इस पर मैसेज करके पूछ सकते हैं, मैं डेफिनेटली आपके जो जितने भी क्वेरीज हैं उस।